आज हम बनाने वाले हैं टोस्ट पिज्जा टोस्ट पिज्जा बनाने के लिए गरम देल में खटा हुआ प्राज शिमला मिर्च और मक्का डालेंगे फिर हम उसमें डालेंगे नमक गरम मसाला और चाट मसाला उसे अच्छे तरह से लिफ्स करने के बाद हम उसे थोड़ी देल के लिए अप्रा लगेंगे ताकि वो अच्छे तरह से अच्छे है कुछ तरह बाद हम पुष्काट कर निकालकर उसमें फ्रेश क्रिम डालेंगे और वो अच्छी तरह से मिक्स करके लिए तो यह होगा हमारा पिच्छा टोपी स्प्राइब फिर उसके बाद हम सैंग्विच ब्रेट पर प्रमेटो साउस लगाएंगे प्रमेटो साउस को हम चाने वज़े से स्प्लेट करते लेंगे फिर हम उस पर डालेंगे हमने बनाए हुए टोपिंग उसके बाद हम इसके उपर मुझरेवे चीज़ देंगे हम उसमें चैट मसाला डलांगे अ और फिर हम उसमें दालांगे चिज़ खेर लगास फिर हम एक गरम तबे पर बटर लगा पर अमारे ब्रेड को इस पर रखेंगे फिर हम इसे डख रखेंगे तक तक चप तक यह चीज तुरी तरह से मिल्क में होचे और यह देखो चीज के रहा मिल्क होचे है और यह हो गया हमारा टोस्पिसा खाने के लिए क्यार अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो और ऐसे ही रिसिपिस देखने ही तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजिए